Hello everyone, welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। आज के इस एपिसोड में हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं ITC के बारे में। तो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे हम लोग थोड़ा बहुत पहले कंपनी के फाइनेंशियल हाइलाइट्स ले लेते हैं, फिर आते हैं कंपनी के चार्ट्स पे और देखते हैं कि हम लोग को क्या यहाँ पे प्लान ऑफ एक्शंस हमारे हो सकते हैं। आज के दिन पे अगर देखा जाए तो चार परसेंट के ऊपर हम लोग को यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है। इवन दो मार्केट थोड़ा सा यहाँ पे वीक है, यहाँ पे आज के दिन पे अगर देखा जाए तो ITC एक गैप अप ओपनिंग हम लोग को दिखाई है। तो उसके लिए क्या करना है ये भी हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। अब मार्केट कैप वाइज ओवरऑल देखा जाए तो पाँच लाख करोड़ या फाइव लाख थर्टी थाउजेंड करोड़ के आसपास के आपको मार्केट कैप देखने के लिए मिलेगी, मतलब एक काफ़ी बड़ी यहाँ पे कंपनी है। अब मेजर रेवेन्यू देखोगे तो कंपनी का यहाँ पे एफएमसीजी से कह सकते हो आता है। यहाँ पे आप लोग को डिवीजन देख भी जाएगा, एफएमसीजी से सबसे ज़्यादा यहाँ पे कंपनी का बिजनेस आ रहा है। उसके बाद बाकी अगर देखा जाए तो छोटा-छोटा कंट्रीब्यूशन है मेनली, लेकिन अगर देखा जाए तो कंपनी का एफएमसीजी बिजनेस यहाँ पे बड़ा है। पेपर वगैरह भी अगर देखा जाए तो यहाँ पे दस एक परसेंट का यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा। एक बिजनेस सेगमेंट तो है लेकिन कोई ऐसा बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंट रेवेन्यू नहीं आ रहा। दस परसेंट बड़ा होता है उसको बिजनेस सेगमेंट माना जाता है और दस परसेंट के जो नीचे होता है उसको बिजनेस सेगमेंट में कंसिडर नहीं किया जाता है। तो यहाँ पे मेनली कह सकते हो कि तीन यहाँ पे आप लोग को यहाँ पे इसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आपको सेगमेंट देखने के लिए कंपनी के मिलेंगे। अब यहाँ पे उसके अलावा अगर यहाँ पे स्टॉक की पीई देखी जाए, मतलब वैल्यूएशन वाइज बात की जाए, तो वो हमको थोड़ी सी यहाँ पे फिलहाल अभी महंगी नजर आ रही है। रीजन अगर देखा जाए तो स्टॉक की पी यहाँ पे पच्चीस की आसपास की आपको या छब्बीस के आसपास की देखने के लिए मिलेगी और उसके हिसाब से यहाँ पे प्रॉफिट ग्रोथ थोड़ा सा कहीं ना कहीं पीछे छूट गई है। अब यहाँ पे देखो कंपनी की बिजनेस ऐसा है कि अचानक से आके यहाँ पे चौबीस और पच्चीस परसेंट की ग्रोथ लाके आपको डिलीवर करके नहीं देने वाली है, तो ये दस बारह परसेंट की ही ग्रोथ आपको देखने के लिए मिलेगी। थोड़ा सा कोविड के बाद वाला समय अगर देखो वो वाला इंक्लूड करो तो शायद थोड़ा सा यहाँ पे बढ़ते नजर आ जाए, लेकिन यहाँ पे अगर देखा जाए तो ऐसा भी कुछ खास यहाँ पे बिजनेस आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा। पाँच साल और दस साल में भी इनफैक्ट अगर देखा जाए तो कंपाउंडिंग प्रॉफिट ग्रोथ यहाँ पे कंपनी का दस और बारह परसेंट का ही देखने के लिए मिला है। अब बीच में कोविड आया था, उसके बाद भी ऐसा कोई अचानक से जंप नहीं आया कि आप लोग कह दो कि अरे पच्चीस परसेंट ग्रोथ आई थी पिछले साल। तो ये एक मतलब कंपनी का बिजनेस कह सकते हो कि नेचर होता है। एक बार जब कंपनी बहुत ज़्यादा ग्रो कर जाती है तो उसको फर्दर और एक्सपैंड करने में थोड़ी सी दिक्कतें आती हैं, क्योंकि एक तरह से ऑलरेडी बहुत सारे लोग को केटर कर रही होती है, मतलब मेजॉरिटी ऑफ द इकोनॉमी को ऑलरेडी केटर कर रहे होते हैं। तो यहाँ पे आपको एक स्लो पेस पे ही रिटर्न आपको लॉन्गर पीरियड में देखने के लिए मिल सकता है। बट क्योंकि यहाँ पे वैल्यूएशन काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है तो उसके चांसेस भी थोड़े से यहाँ पे स्लिम हो जाते हैं, क्योंकि एक बार अगर कंपनी का वैल्यूएशन बढ़ गया है तो इसका मतलब है कि कंपनी ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा मूव कर चुकी है। अब यहाँ पे फॉर इंस्टेंस अगर देखा जाए, डेली चार्ट पे चलते हैं। यहाँ पे अगर आप लोग देखोगे तो यहाँ पे मतलब इन वाले लेवल्स के ब्रेकआउट के बाद आप लोग खुद ही इमेजिन कर सकते हो कि यहाँ से कंपनी ऑलरेडी सौ परसेंट मूव, मूव कर चुकी है। और हम कह रहे हैं कि लॉन्गर टाइम फ्रेम में आपको यहाँ पे दस बारह परसेंट से कंपाउंडिंग रिटर्न यहाँ पे मिलेगा। तो ऑलरेडी आप लोग देख सकते हो कि पाँच छः साल का मोमेंटम एक ही साल के अंदर कंप्लीट करके कंपनी रखी है।
अब यहाँ पे कंपनी कोई भी मूव करती है, बड़ा मोमेंटम देती है, तो ऐसा नहीं होता है कि लगातार हर साल वो वही मोमेंटम देगी, क्योंकि होता यह है कि रैंडम मोमेंटम होता है, कभी 10% देती है, कभी 0% देती है, कभी नेगेटिव 10% देती है। बट ओवरऑल अगर आप उसको लॉन्गर टाइम फ्रेम में अगर आप लोग स्प्रेड कर दोगे तब आपको पता चलेगा कि यहाँ पे कंपनी ने आपको 10 ही 12% तक का रिटर्न बना के दिया है। बट हाँ, ये है कि कंपनी के डिविडेंड यील्ड भी यहाँ पे अच्छे हैं, 3% के आसपास, तो उसको भी आप लोग एडिशनली ऐड कर सकते हो अपने यील्ड के अंदर। मतलब प्रॉफिट ग्रोथ 12% का है, उसके साथ साथ अगर हम यहाँ पे 3% लेते हैं तो कहीं ना कहीं यहाँ पे बारह पंद्रह परसेंट के आसपास का आराम से आपको रिटर्न बन सकता है over a longer period of time. But ऐसे कंपनीज में यूजुअली आप लोग टॉप पे जब मतलब एंट्री करने जाते हो तो वो एक आपके लिए रिस्की फैक्टर बन जाता है, क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी एक काफ़ी बड़ा मोमेंटम हो चुका है। तो इसके बाद चांसेस ये होती है कि कंपनी काफ़ी समय के लिए यहाँ पे साइडवेज मोमेंटम करना स्टार्ट कर देती है और अपने साइडवेज जर्नी के अंदर काफ़ी ज़्यादा पकाती है। तो वो एक चीज़ है देखने के लिए। तो हमें लगता है कि मोमेंटम फ्रेश यहाँ पे बहुत लंबा और बहुत तगड़ा मिलना थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है। बाकी अगर छोटी-मोटी ट्रेड्स मिलती है तो वो हम लोग देख सकते हैं। यहाँ पे एफ I की होल्डिंग अगर देखी जाए तो बारह परसेंट से बढ़ के 43 पे आई है। डी आईज़ की कोई बहुत ज़्यादा मेजर चेंजेस नहीं है। सेम फॉर पब्लिक, पब्लिक की होल्डिंग यहाँ पे एफ आईज़ की जगह यहाँ पे कम हुई है। तो मतलब एक तरह से कह सकते हो एफ आईज़ ने जितना बाय किया वो यहाँ पे डायरेक्टली बाय किया पब्लिक से, तो वो एक चीज़ है देखने वाली। लेकिन इसमें अच्छी बात यह है कि पब्लिक की होल्डिंग कम हो रही है। अब यहाँ पे चार्ट पे अगर देखा जाए तो चार्ट पे यहाँ पे आज आपको एक गैप अप देखने के लिए ज़रूर मिला है, बट इस गैप अप ओपनिंग के बाद भी अगर देखा जाए तो यहाँ पे सेल ऑफ देखने के लिए हम लोग को मिल रहा है। एक बड़ी बात यह है कि कंपनी के अंदर अगर देखो तो ऑलरेडी यहाँ पे मूविंग एवरेजेस को कंपनी ब्रेक की है। मूविंग एवरेज एक तरह से आप लोग कह सकते हो कि 50 मूविंग एवरेज अभी सबसे नीचे आता नजर आ रहा है, मतलब शॉर्टर ड्यूरेशन में एक हम लोग को फॉल देखने के लिए मिल रही है। अब उसके लिए तो मतलब ये मूविंग एवरेज देखने की जरूरत नहीं है, ये चीज़ तो आपको चार्ट से देखने पे पता चल जाएगी। लेकिन अगर देखा जाए तो यहाँ पे ये मूविंग एवरेजेस को ब्रेक करने के बाद अगर यहाँ पे दोबारा इस लेवल पे मूविंग एवरेजेस से सपोर्ट ले रही है, सॉरी रेजिस्टेंस ले रही है, तो चांसेस होते हैं कि फर्दर आपको मोमेंटम अगर यहाँ पे अगर देखा जाए तो नीचे भी देखने के लिए मिल सकते हैं। तो अभी ये गैप ओपनिंग जरूर मिली है, लेकिन इसको अभी हम पॉजिटिव नहीं कंसर्न, कंसिडर करेंगे अनलेस एंड अनटिल ये कहाँ पे ये वाला मोमेंटम सस्टेन करे या ये वाला गैप जो बना के रखी है कंपनी वो सस्टेन कर जाए। अगर ये गैप सस्टेन कर जाता है तब हम लोग इसको कह सकते हैं कि एक स्ट्रेंथ है कंपनी के अंदर। और फिर हम लोग को शॉर्ट ड्यूरेशन में थोड़ा सा यहाँ पे अगर देखा जाए तो सेल ऑफ भी थोड़ा सा देखने के लिए मार्केट के अंदर मिल रहा है। और आजकल मतलब थोड़ा सा यहाँ पे देखो होता क्या है ना, जब मार्केट में बहुत ज़्यादा स्टॉक्स हो जाते हैं जिनकी वैल्यूएशन अचानक से बढ़ जाती है, फिर मतलब अभी आप लोग देखोगे कुछ स्टॉक्स के जिनकी पी आपको 100-150 की भी इनफैक्ट मिलना स्टार्ट होगी, तो फिर ऐसे समय में तो थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग मार्केट के अंदर अपने आप आने लगती है। तो यूजुअली जब प्रॉफिट बुकिंग आती है इन सारे स्टॉक्स में तो मतलब एक तरह से कह लो कि जब आप घर में भी धूल साफ करते हो तो इधर-उधर धूल चली जाती है, इधर-उधर भी मतलब फिर गंदगी फैल जाती है। तो ऐसा ही कुछ मार्केट के अंदर भी होता है। अगर आपके कहीं ना कहीं ओवर वैल्यूड स्टॉक ज़्यादा हो गए मार्केट के अंदर, तो जब वहाँ पे सेल ऑफ होगा तो ओवरऑल मार्केट में भी थोड़ा सा सेंटिमेंट थोड़ा सा कुछ समय के लिए नेगेटिव हो जाता है।
और फिर इन्फ्लेशन रेट वगैरह की बात की जाए तो बाहर साइड आप लोगों को थोड़ा सा वो भी देखने के लिए मिल रहा है और काफ़ी समय से इन्फ्लेशन रेट चल रहा है, तो थोड़ा सा हमें लगता है कि कॉज ऑफ पैनिक है। बाकी अगर देखा जाए तो कोई ऐसा नेगेटिव न्यूज़ नहीं आ रही है, बट ये है कि सेल ऑफ थोड़ा सा इस बार अगर देखा जाए तो थोड़ा सा फियर्स हम लोग को देखने के लिए मिल रहा है। अब ITC की अगर पर्टिकुलरली बात की जाए तो ITC हमें लगता है कि थोड़ा सा मतलब अगर आपको अपसाइड मोमेंटम इसके अंदर गेन करना है फिर से तो आपको वन फोर्टी सॉरी फोर सेवेंटी नाइन के ऊपर क्लोजिंग मिलना अभी के लिए फिलहाल इंपॉर्टेंट है। या मार्केट यहाँ पे इन वाले लेवल्स पे थोड़ा सा कंसोलिडेट कर ले फिर उसके बाद ऊपर जाए। इवन दो अभी थोड़ा सा यहाँ पे हमें लगता है कि टाइम लगेगा, लेकिन अगर मोमेंटम आता है तो वो 480 के ऊपर ही आपको देखने के लिए मिलेगा। अभी फिलहाल इसी के साथ चलेंगे, मिलेंगे अगले वीडियो में। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। Okay bye.